नमस्कार में नीरज राठोर, आइए में के कॉनक्लेव से आज मेरे साथ में एप्टन पीजे सिंग सर हैं, जो कि एक सॉफ्ट स्किल ट्रेइनिंग कंपनी रंग कर रहे हैं, सिंग साथ अभी ये देखने में आ रहा है, कि युनिवर्सिटी और कॉलेजे से जितने भी स्टुडेंट्स निकल रहे हैं, पास आउट हो रहे हैं, उनमें ये देखा जा रहा है कि कहीने कहीं स्किल्स की कमी है, वो इंडस्टी की नीट को पुरानी कर पा रहे हैं, आपने ब लेकिन वो जो कोर्स कराते हैं या जिससे उनको ग्रेजुएशन मिलती है उससे जरूरी नहीं है नौकरी भी मिल जाए क्योंकि अगर इंजीनियर की जरूरत है सौ लोग अपलाई करेंगे सौ के सौ इंजीनियर हैं अब नौकरी किसको मिले देखिए एक हावट की स्टडी है वो कहती है कि अगर आपकी क्वालिफिकेशन सेम है तो नौकरी उसको मिलती है जिसकी परसिनलिटी और कम्यूनिकेशन अच्छा अगर हम जैसे हम अलड़ी काम करते हैं स्किल डिवलिप्मेंट में स्कूल में करते हैं कॉलेज में करते हैं ताकि बच्चों को जो गैप है एक तो एकस्पेक्टेशन है इंडस्ट्री की और एक करिकलम जो है वो कई बार इंडस्ट्री के बीच में और कॉलेज के करिकुलम के बीच में गैप रह जाते हैं क्योंकि हम लोग इतनी जल्दी करिकुलम चेंज नहीं कर पाते हैं तो जरूरत है कि हमारे जैसे लोग या जो और टेक्निकल ट्रेनिंग वगरा कराते हैं उनके साथ मिलके अगर इन बच्चों को तयार किया जाए तो वो जो गैप है जो एक इंडस्ट्री को चाहिए और वो जो एक एक अकेडिमिया वाले कर रहे हैं उन दोनों को पाटा जा सेगे उसकी आवश्चा जैसा कि प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी इसकील इंडिया के माध्यम से इसकील को हमेशा डेलोप करने का उनका एजेंडा रहा है तो क्या गॉर्मेंट वो प्राइवेट सेक्टर की पार्टनर्शिप से कुछ फाइदा होगा इसकील डेलोपमेंट के सेक्टर में जी देखिए मोदी जी ने बहुत अच्छा काम किया है बहुत बड़ा बीड़ा उठाया है उस सेक्टर को स्किल दे रहे है जिस सेक्टर में अभी तक और्गनाइजड ट्रेनिंग नहीं हुआ करती थी अब जैसी मोबाइल की इंडस्ट्री शुरू हो गई है मोबाइल के टेक्निशन की ट्रेनिंग नहीं इलेक्ट्रीशन हमारे पास भरे पड़ें इलेक्ट्रीशन की सर्टिफिकेट ट्रेनिंग नहीं है वो कॉलेज में जानी सकते है युनिवस्टी में जानी सकते है और ऐसी कोई जगा नहीं है जहां पर उनको सर्टिफाई किया जाए कि इस वक्ति को बिजली का काम आता है इस वक्ति को आटो का काम आता है इस वक्ति को इंजन खोलने के लिए दिया जा सकता है वही स्किल डिवेलपमेंट जो है मोधी जी कर रहा है बहुत अच्छा काम कर रहा है अभी मोधी जी को इसके आगे और जाना है और वो है college तक पहुंचना अभी तक वो college से बाहर वाले जो लोग हैं जो skill development से ही अपना गुजाराज करते हैं उनके लिए बहुत अच्छा होगी उसको आगल जाने के लिए जैसे आपने कहा industry और देखिए आज हम convention में भी सुन रहे हैं conclave में भी सुन रहे हैं जितने speakers आ रहे socialty है वो तो आप जरूर कीजिए जहां पर नहीं है दूसरे को शामिल करें इसको मतने collaboration तो हमें industry को चाहिए कि collaborate करें उन लोगों से college को चाहिए collaborate करें प्रधान मंत्री जी को चाहिए ऐसा plan बने जहां private और सरकार की partnership हो सकते हमारा aim के हमारा aim तो यह है कि हमारे बच्चे तया जिसके केवल टेक्निकल स्किल होने के कारण नौकरी नहीं मिल सकती है इसलिए वो इलाका बहुत ज़रूरी है और वहां हमको ध्यान देना ज़रूरी है अभी हम वहां पर उतना ध्यान नहीं दे रहे हैं एक और प्रस्ण पूसना चाहिए मैं जैसा कि हमेशा यह प्रस्ण बेस्ट एजूकेशन यहां पर होना चाहिए लेकिन यहां इसका उल्टा हो रहा है यहां पर रट्टू तोते की तरह इस्टूडेंट्स दिन रात सिर्फ रटने में ही अपना समय जो है वेश कर देते हैं तो क्या शाशन को अपनी पॉलिसी में बदलाव लाके पाथे करम क वेश्टन कंट्रीज की तर्च पर लागू कर देना चाहिए देखिए कुछ हद तक तो हमें जो अच्छी पॉलिसी को बलते हैं बेस्ट प्रैक्टिसेज जब किसी भी देश की हो वो फॉलो करनी चाहिए लेकिन इसके साथ साथ में अपने जो उरिजिनल गुन हैं हमारे व पुरे विश्व में हिंदुस्तानी जो स्किल्ड लोग हैं वो मशूर हैं काम करने के लिए उनकी कुछ कॉलिटी तो होंगी लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत कहा आती है एक्प्लिकेशन फ्रेज यानि कि जब हम कुछ पढ़ाते हैं उसके बाद लेक्चर के बाद उसको अप इविज्वल डिवेलपमेंट करने के चक्कर में रहते हैं जबकि हमें उसको इस तरह तैयार करना है कि देश विदेश कहीं पर भी जाके उसके स्किल सेट्स की जरूरत पड़े स्किल सेट्स काम आ सके यह बहुत ज़रूरी है जैसे कहा जाता कि इस टीचिंग के चार फेज होते हैं पहला फेज होता है मोटिवेशन फेज दूसरा होता है इंफर्मेशन फेज तीसरा होता है अप्लिकेशन फेज चौता होता है एवैलिवेशन अनफॉटनेटली हमारी एजुकेशन सिस्टम में ना तो हम मोटिवेट करते हैं ना ही मपलाई करते हैं इंफर्मेशन देते हैं और टेस्ट ले लेते हैं इस पध्धिती को बदली करने की बहुत सब्सक्राइब कैप्टन सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपने घमासान.com की टीम को अपना समय दिया आई होप कि हमारे यूथ आपके इस मेसेज से लर्निंग लेकर निशीती अपना इस्किल्ड जो है डेलोप्मेंट करके इंडिया को एक सूपर पावर की तरह इस्थापित कर पाएगा आपका धन्यवाद आपने मुझे मुझे मौकर दिया आज की जनरेशन जिसे य एक्स जो भी कहलें उससे बात करने का थैंक यू बैरे बूच